प्यारे भाईयों बहेनों नमस्कार कुरोनमा हमारी के चुनोति पूर्ण समय में आप और आपके परिवार की सुरक्षा और अच्छे स्वास्तिय की कामना करती हूं वो लाखो परिवार जिनोंने अपने प्रियजनों को खोया है उनके प्रती भी दिल से अपनी संवेधना व्यक्ट करती हूं हमारा देश इस समय कुरोना की जानलेवा मुसीबत का सामना कर रहा है आप सब जानते हैं लाखो की संक्या में हमारे परिजन कोरोना से रुजाना पीरित हो रहे हैं ये संकत सभी देश वासियों के लिए परिक्षा की घड़ी है हमें एक दूसरे का हाथ पकड़ एक दूसरे का सहारा भी बनना है और एक दूसरे की ताकत भी मैं जानती हूँ कि मुझूदा हालात इंसान्यक को हिलाद देने वाले हैं कही ओक्सीजन की कमी हैं, कही दवाव का अकाल है और कही अस्पतालों में बिस्तर नहीं है यस्तिती देश के ज्यादतर राच्चों में बनी हुई है बेहत जरूरी होने पर ही घरों से बाहर निकले घर और बाहर दोनों जगा पूरी सवधाने बरते ना खुद के जीवन को खत्रे में दाले ना औरों के चितना हो सके बेदभाव चोर कर एक दूसरे की जहां तक हो सके हर संबव मदद करे रही बात सरकार की तो केंदर और राज्य सरकारों के लिए यस समय जाग जाने और करतव्य को निभाने का है मेरा केंदर सरकार से आगरा है कि वे सबसे पहले गरीबों की सोची और उनका पलाएन रोकने के लिए हर एक परिवार के लिए जाग जाने और करतव्य को निभाने का है मेरा केंदर सरकार से आगरा है कि वे सबसे पहले गरीबों की सोची और उनका पलाएन रोकने के लिए हर एक परिवार के खाते में संख़त हाथम होने तक 6,000 रुपे दाले देश में कोरोना टेस्टिंग बढ़ाए जाए दावाए ओक्सीजन और अस्पतालों के युद्सतर पर प्रबान किया जाए सारे देशवासियों के लिए कोरोना से बचाव के मुफ्त तीका कारण का इंतजाम को ताकि लोगों को बचाया जा सके कोरोना वक्सीन की कुमपलसरी यानि आनिवारिय लाइसिंस दिये जाए ताकि थोड़े समय में सबको वैक्सीन मिले वैक्सीन की कीमत का भेदभाव बंद हो जीवन रक्षक दवाईयों की काला बजार बंद हो सारी इंडास्ट्रियल अक्सीजन को अस्पतालों को देने का फर्म इंतजाम हो देश के सभी राजनीतिक दलों की सहमती से राश्चिय अस्तर पर कोविट से निपतने की रणनीती बनाए जाए इस आफसर पर मैं कोविट से लड़ रहें सभी डाक्टर्स, नर्सिंग स्टाफ, और हेल्थ वर्कर्स को नमन करती हो जो अपनी जान की बाजी लगा कर मरीजों का इलाज कर रहें सातियों मैं फिर कहना चाहती हूँ कि इस संकत से पार पाने के लिए एक जुटना ही सबसे बड़ा मंत्र है हमारे देश ने इससे पहले भी बड़े बड़े संकतों का सफलत पूर्वक सामना सातियों मैं फिर कहना चाहती हूँ कि इस संकत से पार पाने के लिए एक जुटना ही सबसे बड़ा मंत्र है हमारे देश ने इससे पहले भी बड़े बड़े संकतों का सफलत पूर्वक सामना एक जुट होकर किया है कांग्रिस पार्थी देश को कुविट संकत से बचाने के लिए केंद्र सरकार की ओर से उताये जाने वाले हर जरूरी कादम में साथ देगी मुझे पूर्य उमीद है कि आप कोरोना संकत की गंभीरता को समस्ते हुए एक नागरिक के रूप में अपना भरपूर योगदान देंगे आशा करती हूँ कि हम सब की कोशिशों से देश इस संकत से पार पाने में जल्दी ही सफल होगा जए हिंद